आज की डिमांड के अनुसार यह है एक ऐसा बिजनेस आइडिया है जो आपको सच में करोड़ पती बना सकता है अगर आप इस बिजनेस को करना चाते हैं इस प्रोड़क को बनाना चाते हैं तो आप फिरी में ट्रेनिंग भी ले सकते हैं या फिर आपको इस वीडियो के अंदर ये बताया जाएगा कि कैसे प्रोडक्ट बनता है, तो उस तरीके से भी बना करके आप इससे अच्छा कासा पैसा कमा सकते हैं, दोस्तों यह एक ऐसा बिजनेस है, तो साल के 300 पैसर दिन चलने वाला है, मैं आप लोगों को सही पर हर सुभा एक खामोश क्रांती चलती है, जो प्रतीक है किसानों के एक्रोप्रण्योर में बदलने की, बदलाव के उन अग्वा किसानों में से एक हैं, विक्रम सिंग हाडा, जो अपने बनाए पनीर की सपलाई में व्यस्त हैं, इनका पनीर भी खास है, ये सामाने पनीर नहीं, सोया टोफू पनीर है, जो सोया बीन के दूद से बनता है, और इस सोया पनीर ने बदली है, विक्रम सिंग हाडा की जिंदगी की कहानी क्रेणि के दूद से बनाए जाता है, तो मुझे बहुत बड़ी हिरान हुई, तो मैंने के बीके में जाकर के संपरा करा, तो मैंने ट्रेंनिंग करी हुआ पर 30 दिन गी, उसमें लेडिस भी थी, जेंडस भी थे, लड़के भी थे, ज्यादा उमर के भी थे, कम उमर के, सभी प्रगार के लड़केते सुने। देते हैं कि FSSI नंबर, उनके प्रोड़क्ट का Food Security and Standard Authority of India से किस तरह रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा। इस विभाग के अधिकारियों के लेक्चर भी हम कराते हैं, बैंक के अधिकारियों के लेक्चर कराते हैं ताकि उनको जानकर ये मिले कि हम लोन किस तरह से ले सकते हैं। ट्रेनिंग के दौरान हम विशेश तोर से ध्यान इस बात का देते हैं कि गुणवत्ता पूर्ण उत्पात तयार हों। उसके लिए हम WHO से रिकगनाइज़ ही कलर और एसेंस इस्तेमाल करने के लिए उनको प्रेरिद करते हैं। साथ ही हम मेजर्मेंट बिल्कुल सही होना चाहिए ये बताते हैं। फिर उनको मेजरिंग ग्लास, मेजरिंग स्पून, मेजरिंग कप उनका इस्तेमाल करना सिखाते हैं। ताकि बहुत प्रिसाइज और सही तरीके से वो अपने प्रोड़क्ट को डवलप करें। जब उनका प्रोड़क्ट डवलप हो जाए तब उसके मार्केटिंग किस तरीके से हो, उसकी लेबलिंग किस तरीके से तैयार करनी है, पैकेजिंग किस तरीके से होनी चाहिए। जो कि मार्केटिंग की बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है। तो हमारा यही उत्देश रहता है कि हम किसान को यूद को वैल्यू एडिशन सिखाएं, जो भी यहां पर उत्पादित होता है, उसके वो मल्टी प्रोड़क्स बनाएं. उन्होंने मुझे आपर स्वाया टोपू पनी बनाना सिखाया, और गलाम जामू बनाना सिखाया, स्वाय भी इनके, हल वाभी इसका बनाना सिखाया, कोचोरी बनाना सिखाया उन्होंने, बिस्कुट बनाना सिखाया, वड़ी बनाना सिखाया इसका, ऐसे बहुत सारे आइटम उनको बनाना पता है विक्रम सिंग हार्धा कृषी विज्यान केंद्र में एक महीनी की ट्रेनिंग लेने लगे तो वहाँ उन्हें संभावनाव की एक अलग दुनिया नजर आई इसमें से मैंने को एक चीज को चुनना था तो बस अब ज़रूरत थी पनीर बनाने वाली मशीन की विक्रम सिंग हार्डा ने पनीर बनाने के लिए प्रशिक्षन लिया और मशीन भी आ गई लेकिन बीजों से दूद निकालना और फिर पनीर बनाना थोड़ा अजीब लगता है न आईए जानते हैं कैसे बनता है सोया पनीर फिर हम बोल करते हैं सो डिग्री टेमपरेटर में हम उसको दूद को बाहर निकालते हैं बाहर निकालने के बाद उसको हम साट्री के सिट से फाल लेते हैं फानने के बाद रिसा बनता है उसका पानी बाहर निकाल देते हैं और रिशा को कपड़े में भांद के जिसमें टोप परीस के साथ प्रेस करते हैं 10-10 मिंट है उसको 30 मिट में हम खोल लेता हैं खोलने के बाद हम पाने में ठंडा कनने या क्शोड़ देते हैं या फिर हम ताजह ताजह माल कस्टमर को देसे हैं मैं मैस चलाता हूँ इंजिनेरिंग कोले में मैस के अंदर हम पनीर उज़ करते हैं सोया पनीर और पनीर का आइटम बनाते हैं पनीर पराठा है चिली पनीर है मतर पनीर है साही पनीर है यह सारी चीजे बनाते हैं और यह पनीर जो हम ले जाते हैं हमारे सामने ही बनता है और को कोई मिलावत होता नहीं है इसमें और बच्चे सब को पसंद करते हैं यहां से मैं सोया पनीर खरीटता हूँ हूँ सब से देड़ सो किलो पनीर हमारा डेली का लगता है और यहां पनीर में इसमें खरीटता हूँ पहले बाहर से खरीटता दा तो मुझे कंप्लेन आती ही लेगिन जब से पांच साल हो गया यहां से खरीटते हूँ कोई कंप्लेन नहीं आई बच्चे पसंद करते हैं टोफू पनीर का जायका अब जबानों पर चड़ने लगा है पर क्या टोफू पनीर भी उतना ही पौश्टिक है जतना की समान्य डेरी वाला पनीर सोया बीन में 40% प्रोटीन और 20% तेल की मात्रा होती है सोया बीन का पनीर है उसमें जो गाय भेंच का दूदे उसके बजाए सुगर की मातरा कम होती है और कोलस्ट्रोल की मातरा निल होती है इसके साथ साथ फैट भी कम होता है इसकी जो प्रोटीन की गुनवत्ता है वो बहुत अच्छी होती है और इसमें कुछ मिनरल, आवस्टक, अमीनो एसिट और बेटामिन्स ही पाय जाते हैं ये जो डाइवेटेक और हर्ट पेसेंट हैं इनके लिए ये काफी लाबधायक होता है क्रिशी विश्विध्यले कोटा आरके विजना के तहत विभिन किसानों को उननत किस्म के बीज प्रवाइड कराता है इन किस्मों में कीट एवं बीमारियां कम लगती हैं तथा अच्छा उत्पादन मिलता है राष्ट्रिय क्रिशी विकास योजना के तहत केवी के कोटा में चलाए जा रहे इन ट्रेनिंग प्रिग्राम्स ने विक्रम सिंग जैसे किसानों को एग्रो प्रण्योर में बदल दिया कभी रोजकार की तलाश में रहे विक्रम से आज खुद रोजकार देने वाले बन गए है आज मेरे पास मेरे प्लांट में चार्थ कवरकर भी काम करते ही, जो मेरेधी किसान बाई की बेटें हैं जुको मैंने रोजकार दी रखा है आज हम अच्छा और अच्छा बेश्ट क्वालिटिकर सभाय टोपनीर बना के बेज रहे हैं देड़ सो सो दो सो किलो स्वाया पनीर हमारा दिख जाता रोड डेली, अच्छा पेसा मुनापा कमा लेता हूँ, सार साथ अच्छे जार पे, जिसे मेरा जीवों उने अपन अच्छा चल रहा है, जो से हमारा कोईवीन का पॉलांटा आया है, अब से प्रोफिक भी अच्छा और आमन दानी भी अच्छी है, और पंदर लागा उने मकान ले लिया, और उपर रहने के लिए पांच लागा बना लिया, और बच्छे हमारे किनों इंग्लिस मीडे में जाते हैं मुझे सोच भी नहीं सकता था, कि मैं स्वाय पनियर में इतना आगे बढ़ सकता हूँ, आज में मेरा सपना है कि मैं स्पोर बाड़ा करूँ, आगे और बढ़े कोटा के विक्रम सिंगहाडा एक मिसाल है, राश्ट्री कृशी विकास योचना के तहट किसानों की आमदने दुगनी करने का काम अब रफ्तार पर है खेतों में उगी मस्कान को तकनीक और कौशल विकास के जरीए समरिधी में बदलना कृशी क्रांती इसी को तो कहते हैं